दोस्तों, अगर आप 2024 में होंडा की Shine 125 लेने जा रहे हैं तो जाहिर सी बात है आपके मन में बहुत सारे प्रश्न होंगे कि कहीं ऐसा ना हो कि हम सतहत्तर हज़ार या इक्यासी हज़ार एक्स शोरूम प्राइस पे इस बाइक को ले लें और लेने के बाद फिर बाद में हमें ये पछताना पड़े कि यार इस बाइक में ये चीज़ नहीं है, इस बाइक में ये चीज़ नहीं है। तो चलिए आज की इस वीडियो में ना मैं Shine 125 की सात अच्छे पॉइंट्स बताऊंगा और पांच बुरे पॉइंट्स बताऊंगा। मतलब पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों आज ही की वीडियो में हम कवर करेंगे, फिर लास्ट में कंक्लूजन करेंगे कि Shine 125 लेनी चाहिए या फिर नहीं। चलिए शुरुआत करते हैं इसके अच्छी चीज़ों से। सबसे पहला पॉइंट है engine is refined. Shine 125 का इंजन हमेशा से रिफाइंड रहा है, कंपनी ने रिफाइनमेंट लेवल हमेशा से बेस्ट रखा है, ये चीज़ मुझे बहुत पसंद आती है। दूसरा पॉइंट ये है कि शाइन पे लोगों का भरोसा बढ़ चढ़ के बोलता है। शाइन एक भरोसेमंद बाइक के सेगमेंट में आती है, लोगों का भरोसा शाइन को लेकर हमेशा अव्वल रहता है। तीसरा पॉइंट है स्ट्रॉन्ग रीसेल वैल्यू। अब भरोसा इतना ज़्यादा होता है शाइन पे तो जिसकी वजह से उत्तर प्रदेश में तो Shine 125 की रीसेल वैल्यू बहुत तगड़ी है। मतलब अगर आप बाइक लेते हैं, दो चार साल चलाते हैं और फिर उसको बाद दोबारा उसको बेचने जाते हैं तो आपको एक अच्छी रीसेल वैल्यू मिलेगी। अगला पॉइंट है कि best for daily commute also for highway. देखिए ये बाइक अगर आपको डेली चलानी है, तीस चालीस पचास किलोमीटर डेली कम्यूट करना है तो उसके लिए भी परफेक्ट है। अगर आपको हाईवे पे चलाना है, लंबी दूरी तय करना है, सौ डेढ़ सौ किलोमीटर जाना है तो उसके लिए भी परफेक्ट है, क्योंकि इसकी हैंडलिंग अच्छी है, राइडिंग पोस्चर इसमें कंपनी ने बढ़िया दे रखा है, तो आपको ज़्यादा समस्या नहीं होगी। अगली चीज़ है गुड माइलेज। इस बाइक में आपको एक अच्छा माइलेज देखने को मिलता है। अगर आप राइडिंग पोस्चर आपका अच्छा, राइडिंग स्टाइल आपकी अगर अच्छी है, अच्छे से आप चलाना जानते हैं, इको स्पीड में आप ज़्यादा चलते हैं, तो ये सिटी में आपको पचपन के ऊपर का माइलेज आराम से देगी, कोई डाउट नहीं करना है। और अगर हाईवे पे चलाते हैं तो साठ के ऊपर का माइलेज आप आराम से निकाल सकते हैं। तो कहीं ना कहीं ये बाइक माइलेज के मामले में भी परफेक्ट बाइक साबित होती है। अगली चीज़ है वो है नीट एंड क्लीन लुक। इस बाइक का जो सबसे बड़ी खासियत है वो यही है कि ये नीट एंड क्लीन लुक के साथ आती है। इसमें देश भर का धंड कमंड कंपनी नहीं लगा कर देती है, जैसे कि कोई भी फ्यूल काउल आपको नहीं मिलेगा, कोई भी पीछे की तरफ एक्स्ट्रा फाइबर देखने को नहीं मिलेगा। तो ये चीज़ कहीं ना कहीं लोगों को प्रभावित करती है, उन्हें नीट एंड क्लीन बाइक ज़्यादा पसंद आती है। अगला पॉइंट है इसका सबसे आखिरी पॉइंट, वो है मोर स्टेबल। ये बाइक अपने आप में बहुत स्टेबल है, क्योंकि ये मेरी दूसरी बाइक थी मेरे जीवन की और मैंने इसको चलाया। दूसरी बाइकों की तुलना में ये रोड को से ज़्यादा चिपक कर चलती है और अगर दो दो लोगों के साथ चलते हैं तो और ज़्यादा चिपक कर चलती है। तो कहीं ना कहीं ये बाइक मुझे बहुत स्टेबल फील करवाती है, जिससे एक कॉन्फिडेंस हमें आता है। तो देखिए ये सात पॉइंट्स मैंने आपको बताए जो कि इस बाइक में मुझे अच्छे लगते हैं। अब अगले पांच पॉइंट्स हम बताने वाले हैं वो जो इस बाइक में मुझे बुरे लगते हैं, तो आप प्लीज़ बुरा मत मानिएगा, जो सच्चाई है वो मैं आपके सामने लेकर आ रहा हूँ।
पहला पॉइंट है कि इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर इज़ बेसिक. इसमें मीटर कंसोल में कंपनी कोई भी अपडेट नहीं करती है। मीटर कंसोल इतना बेसिक है कि मतलब मैं क्या ही बोलूं, आजकल 100 सीसी की बाइकों में भी डिजिटल मीटर कंसोल छोटा सा कंपनी लगा कर देती है। स्कूटर्स में तो ये चीज़ एकदम परमानेंट हो चुकी है, लेकिन अभी शाइन 125 में इस तरह का कोई भी अपडेट देखने को नहीं मिला है। तो इसको लेकर कई सारी शिकायतें भी होती हैं और बहुत सारे लोगों को यही क्लासिक डिज़ाइन ही ज़्यादा पसंद आती है। आपको क्या पसंद है, ये वाला या फिर डिजिटल वाला, ये आप कॉमेंट में हमें बताएँ। अगला पॉइंट है rivals offers more value for money. अब इसके जो राइवल्स हैं जैसे कि सुपर स्प्लेंडर हो गई, ग्लैमर 125 हो गई, पल्सर 125 हो गई, जो इसके राइवल्स हैं ना उनमें इस बाइक की अपेक्षा कहीं ज़्यादा फीचर्स मिलते हैं। तो लोगों को लगता है कि यार वैल्यू फॉर मनी वो वाली बाइकें हैं, बल्कि Shine 125 value for money के सेगमेंट में नहीं आ पा रही है। तो इसके बारे में आप क्या सोचते हैं बताइएगा। अगली चीज़ मैं बताता हूँ, नो मॉडर्न फीचर्स। इस बाइक में कोई भी मॉडर्न फीचर आपको नहीं मिलते हैं, जैसे कि डिजिटल मीटर कंसोल हो गया, एलईडी हेडलाइट्स हो गई, एलईडी टर्न लाइट्स हो गई, या फिर ब्लूटूथ कनेक्टिविटी हो गई, या फिर मोबाइल चार्जिंग पोर्ट हो गया। इस तरह के कोई भी चीज़ें इस बाइक में आपको नहीं मिलती हैं। ये बाइक नीट एंड क्लीन भले ही है, लेकिन इसके बावजूद भी इसमें मॉडर्न फीचर के नाम पे कुछ भी नहीं मिलता। और अगला पॉइंट है कि same price point of Pulsar 125 and other SP 125। अब इस बाइक की एक चीज़ मैं आपको बताऊं कि देखिए, जिस प्राइस पॉइंट पे ये शाइन 125 आती है, इसी प्राइस पॉइंट पे बजाज की पल्सर 125 का नियॉन एडिशन आता है। अब आप सोचिए कि लोग जो है सोचते हैं कि यार शाइन लेने से अच्छा है पल्सर वन, वन ट्वेंटी फाइव का नियॉन मॉडल ले लेते हैं, सेम प्राइस में आएगा, पल्सर का भौकाल भी अलग है, ब्रांड भी थोड़ा बड़ा बन जाता है, तो यार उसे ही ले लेते हैं। और दूसरी बात यह कि लोग शाइन लेने के अलावा एसपी पे शिफ्ट हो जा रहे हैं, क्योंकि उनको लग रहा है कि यार सेम इंजन है लेकिन जो है एक आई कैचिंग लुक है, प्लस मॉडर्न फीचर थोड़े बहुत ऐड हैं उसमें, तो इस वजह से लोग उस पर चले जा रहे हैं। तो शाइन पे इसका प्रभाव कहीं ना कहीं देखने को मिल रहा है। तो इस चीज़ पे भी कंपनी को ध्यान देना चाहिए और ख़ासकर आप लोगों को भी ध्यान देना चाहिए। जितने भी पॉइंट्स मैंने आपको बताया, अगर ये आपको प्रभावित कर रहे हैं तो आप लेने से पहले टेस्ट राइड जरूर लीजिएगा और सोचिएगा, क्योंकि इसके अलावा और भी जो है बाइक्स कंपनी जो है अवेलेबल हैं इंडियन मार्केट में 125 सीसी सेगमेंट में। अब सवाल ये उठता है कि क्या हमें शाइन 125 लेनी चाहिए? तो मैं आपको साफ तौर पे बता दूं, अगर आपको मॉडर्न फीचर का कोई शौक नहीं है, जो इसमें आगे हेलोजन बल्ब लगा है उसका उजाला पर्याप्त होता है, कोई दिक्कत परेशानी नहीं होती। अगर आपको मॉडर्न फीचर नहीं चाहिए, एक अच्छा माइलेज, एक रिफाइंड इंजन, पावरफुल इंजन, साथ ही साथ एक अच्छा look, neat and clean look, low maintenance, ये सारी चीज़ें अगर आपको चाहिए, डेली चलना है आपको, तो आप आंख बंद करके शाइन 125 ले लीजिए। लेकिन अगर आपको डेली यूज़ में मोबाइल चार्जिंग बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है, या फिर आपको डिजिटल कंसोल चाहिए, एलईडी हेडलाइट चाहिए, मतलब मॉडर्न फीचर चाहिए, तो फिर आप दूसरी बाइक पर शिफ्ट कर सकते हैं। अब आप अपनी राय कमेंट सेक्शन में हमसे ज़रूर साझा कीजिएगा। कल हम फिर से मिलेंगे, अपना ध्यान रखिएगा। और कोई सवाल हो तो हमसे पूछ लीजिएगा कमेंट सेक्शन में।